नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने channel Hariyali the Vanaspati gardening YouTube channel. दोस्तों, मैं दमयंती साहू रोज़ की तरह फिर से हाजिर हूँ एक और नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और दोस्तों, आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपके साथ अपना लेमन का प्लांट जो है वो शेयर कर रही हूँ दोस्तों। और दोस्तों आज मैं सिर्फ इस प्लांट के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ और मेरा प्लांट कैसा दिख रहा है आज वो दिखाती हूँ आपको, तो चलिए देखते हैं। दोस्तों ये मेरा लोकल nursery से लिया हुआ नींबू का पौधा है, Lemon Plant है दोस्तों। ये कच्ची मिट्टी में ज़मीन पर, मतलब खेत जैसी मिट्टी होती है उस तरह की मिट्टी में ज़मीन पर ये रखा हुआ था। जब से आया है ऐसा ही रखा है। इसमें काफ़ी सारी वीड्स, खरपतवार, घास उगाई है दोस्तों। और इसको मैंने टेरेस पर रखा हुआ है लगातार जब से ये आया है, पूरे दिन की धूप में रहता है दोस्तों। जैसा ये था वैसा ही ये प्लांट अभी भी दिख रहा है, लेकिन इसमें बहुत कड़क धूप पूरे दिन की लगने की वजह से इसकी कई सारी पत्तियां सूख गई हैं। और जैसा कि हम जानते हैं कि nursery वाले बहुत प्रेशर के साथ बोटे से, पाइप से पानी देते रहते हैं और दो तीन बार पानी देते हैं। ये देखिए दोस्तों, पुराना मिट्टी का गमला है दस इंच का और काफ़ी काई इस प्लांटर के ऊपर लगी हुई है और बहुत ज़्यादा मिट्टी भी लगी हुई है। दोस्तों आज मैं इस प्लांटर की सफाई कर रही हूँ, सारी वीड्स हटा रही हूँ, प्लांटर को बाहर से साफ़ कर रही हूँ और प्लांट की बहुत ही बहुत ही सॉफ्ट प्रूनिंग कर रही हूँ। वैसे तो बहुत कड़क गर्मी पड़ रही है दोस्तों, सैंतालीस तक टेम्परेचर जा चुका है और आज टेम्परेचर दोस्तों चौवालीस डिग्री सेल्सियस है। देखिए कितना ज़्यादा इसमें पानी है, ऐसा लग रहा है अभी अभी वाटरिंग की है। लेकिन दोस्तों कल लेट इवनिंग मैंने इसमें पानी दिया था और खरपतवार उगे रहने की वजह से, घास की वजह से इसमें दिखता नहीं था कि इसमें कितना पानी है पहले से प्लांटर में। देखिए, और काफ़ी ज़्यादा इसमें गंदगी लगी हुई है। इसको मैं बहुत अच्छी तरह से साफ़ कर ले रही हूँ, सारी ही काई छुटा दे रहे हैं। बाहर से सफाई प्लांटर की होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो प्लांट में फंगस लगने का डर रहता है। और दोस्तों इस प्लांट में जितनी भी मिट्टी है थोड़ी सी ऊपर ऊपर एक डेढ़ इंच में इसकी गुड़ाई कर दे रही हूँ किसी टूल की हेल्प से, और सारी ही जितनी भी सड़ी गली पत्तियां हैं वो यहाँ से हटा दे रही हूँ, नहीं तो फंगस का डर रहता है। सारे प्लांटर की सफाई की है दोस्तों, काई साफ़ की है, सारी वीड्स हटाई हैं और इसमें गुड़ाई करके। और दोस्तों इसमें जितनी भी छोटी छोटी पुरानी पत्तियां, बहुत ही बारीक सी जो स्टेम्स हैं जो कि सूखने वाली हैं या सूख चुकी हैं, उनको मैं कैंची से कट करके अलग कर दे रही हूँ दोस्तों। इसकी मैं किसी भी तरह की प्रूनिंग नहीं करूँगी, पर जो पुरानी सूखी पत्तियां हैं या बहुत ज़्यादा पीली पड़ गई हैं धूप की वजह से, कड़क धूप की वजह से, उनको मैं हटा दे रही हूँ।
दोस्तों, उनको हटाना ज़रूरी है, नहीं तो प्लांट की एनर्जी बर्बाद होती है। और वो सब हटा के ये देखिए सारी जो भी पत्तियां हैं, अभी भी प्लांट में कई सारी पत्तियां ऐसी हैं जिसमें धूप की वजह से ब्राउन धब्बे पड़ गए हैं, लेकिन दोस्तों सारी नहीं हटा रही हूँ। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ gypsum salt M G S O four, जिसमें मैग्नीशियम होता है, जो प्लांट को शॉक से बचाता है और प्लांट को धूप में अपना खाना बनाने में मदद करता है, फर्टिलाइज़र्स को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। मैंने छोटा सा गड्ढा खोद के किनारे पर M G S O four दे दिया है, आधा चम्मच ही दिया है। प्लांटर काफ़ी छोटा है दोस्तों इस प्लांट के हिसाब से। नींबू का प्लांट जो है वो झाड़ी नुमा प्लांट होता है, बुशी प्लांट होता है दोस्तों, और ये लंबाई में ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, चौड़ाई में बढ़ेगा। इसको अच्छे से चौड़ा सा पॉट में दूंगी, लेकिन अभी नहीं, यदि एक आध बारिश हो जाएगी और अच्छा सा जिस दिन ठंडा मौसम होगा उस दिन मैं इसको जो है ट्रांसप्लांट कर दूंगी। दोस्तों, इस प्लांट की जो फैमिली है, जिस परिवार को ये बिलोंग करता है, प्लांट पौधों के जिस परिवार को बिलोंग करता है उसे रूलेसी कहा जाता है। रूल फैमिली को ये बिलोंग करता है। साइंटिफिक नेम इसका सिट्रस लीमन है दोस्तों, और ये एडिबल फ्रूट है जैसा कि हम जानते हैं। और इस प्लांट के काफ़ी सारे मेडिसिनल यूज़ भी होते हैं। नींबू को कई तरह की मेडिसिन्स बनाने में भी यूज़ किया जाता है। ये देखिए दोस्तों, अभी भी कुछ पत्तियां पीली पड़ी हुई हैं और बहुत ही कम ऐसी लीव्स थीं जो nursery से लाते वक्त इसमें पीली थी धूप की वजह से, लेकिन वहाँ पर बार-बार वाटरिंग होने की वजह से प्लांट हमें हेल्दी दिखाई देता है। दोस्तों, आज मैंने सिर्फ आपके साथ ये प्लांट अपना शेयर किया है, आगे भी मैं इसे शेयर करूँगी। फर्श पर ये प्लांट रखा है, इसलिए मैंने नीचे एक पॉट लगा दिया है ताकि ठंडक रहे और इसकी रूट्स में सीधी गर्मी ना जाए। धूप की जो हीट फर्श पर से निकलती है और वो उसमें डायरेक्ट इसकी रूट्स में ना लगे। इस तरह से मैंने प्लांट की आज केयर की है। फर्स्ट टाइम ये प्लांट मैंने आपके साथ शेयर किया है और ट्रांसप्लांट करूँगी बाद में। और बहुत अच्छा प्लांट है, गर्मियों में ही ग्रो करता है। और इस तरह से दोस्तों ये मेरा लेमन का प्लांट है, फर्स्ट प्लांट है मेरा लेमन का। आगे भी आपके साथ प्लांट शेयर करूँगी और अपडेट भी ज़रूर रिज़ल्ट शेयर करूँगी दोस्तों। दोस्तों, अगर आपको थोड़ी बहुत कुछ भी इन्फॉर्मेशन आपके काम की लगी हो और इन्फॉर्मेशन मिली हो वीडियो से, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक Hariyali the Vanaspati gardening YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है या आज आप पहली बार वीडियो पर आए हैं, hariyali the Vanaspati channel पर आए हैं, तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल का सिलेक्शन करके सबसे ऊपर वाली बेल को क्लिक करके हिट कर दीजिए। और दोस्तों बेल को ऑन करके रखने से, नोटिफिकेशन ऑन रहने से ये होता है कि जब भी अगली बार मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूंगी आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और हर तरह के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे दोस्तों hariyali the Vanaspati चैनल से और आप वीडियो को देख सकेंगे। दोस्तों वीडियो के बारे में कुछ भी कहना चाहते हैं तो कमेंट करिए और वीडियो को अपने दोस्तों, फैमिली और फ्रेंड्स के ग्रुप्स में भी शेयर करिए। रोज़ की तरह कल सुबह ग्यारह बजे मिलती हूँ दोस्तों, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए दोस्तों, नमस्कार।